Hello friends, welcome to swing trade. Friends, आज के वीडियो में हम बात करेंगे कैपलिन पॉइंट के बारे में। कैपलिन के बारे में आज एनालिसिस करने से पहले फ्रेंड्स आप सबको एक बार ज़रूर रिक्वेस्ट करना चाहूँगा। फ्रेंड्स अगर आप इस चैनल पर नया है, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। उसके साथ में यहाँ पे काफ़ी सारे स्टॉक का एनालिसिस किया हुआ है। अगर आपका पोर्टफोलियो में कोई स्टॉक है, कौन सा टारगेट प्राइस पे आपको प्रॉफिट बुकिंग करना है, यहाँ से जाके जरूर देख सकते हैं और सीख भी। चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं कैपलिन पॉइंट के बारे में। फ्रेंड्स आज जो बात करेंगे कैपलिन के बारे में, तो कैपलिन पॉइंट एक 6200 करोड़ का मार्केट कैप है। अगर इसका हम आरओसी देखते हैं, आरओसी 32 का आरओसी है, डेट फ्री कंपनी है। कंपनी का अगर हम प्रमोटर प्लेस देखते हैं तो जीरो है। इसी हिसाब से कंपनी का अगर ऑल टाइम हाई देखते हैं, 1035 का ऑल टाइम हाई है। अभी करंट प्राइस पे चल रहा है 826 के पास में। तो अगर इसी हिसाब से हम देखते हैं इस स्टॉक में क्वार्टरली रिजल्ट एक बार देख लेते हैं, जो कि सितंबर क्वार्टर में 268 करोड़ का यहाँ पे सेल्स था। अभी का सितंबर में अगर देखते हैं 304 करोड़ का सेल्स है। सेल्स में तो अच्छा सा इंप्रूवमेंट नज़र आ रहा है। तो इसी हिसाब से अगर हम नेट प्रॉफिट का भी बात करते हैं तो पिछला सितंबर में अगर हम देखते हैं तो यहाँ पे 57 करोड़ का नेट प्रॉफिट था। इसी हिसाब से अभी का सितंबर में 75 करोड़ का यहाँ पे नेट प्रॉफिट देखने को मिल रहा है। तो इसी हिसाब से अगर हम देखते हैं तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर में भी इंप्रूवमेंट नज़र आ रहा है। अगर हम ईयर ऑन ईयर देखते हैं तो यहाँ पे इंप्रूवमेंट नज़र आ रहा है। तो इस हिसाब से अगर हम प्रॉफिट देख लेते हैं, लास्ट चार क्वार्टर का प्रॉफिट देखते हैं तो यहाँ पे 277 करोड़ का लास्ट चार क्वार्टर में प्रॉफिट आया है, जो कि सबसे हाईएस्ट है। तो अगर इसी हिसाब से हम देखेंगे ये हाईएस्ट प्रॉफिट है अभी तक का। तो इस हिसाब से अगर हम सेल्स भी देखते हैं, सेल्स भी ग्यारह सौ सत्तावन करोड़ का लास्ट चार क्वार्टर में सेल्स हुआ है, जो कि सबसे हाईएस्ट सेल्स हुआ है। अगर हम कंपनी का बैलेंस शीट देखते हैं, यहाँ पे रिजर्व में रिजर्व में बढ़िया सा ग्रोइंग होते नजर आ रहा है। जिस हिसाब से हम देख रहे हैं 2011 में 14 करोड़ का रिजर्व था, इस हिसाब से अभी अगर देखते हैं यहाँ पे 1312 करोड़ का रिजर्व हो चुका है। तो कंपनी के ऊपर आज सच कोई डेट नहीं है, ओनली 8 करोड़ का ओनली डेट है, ठीक है, वो इतना ज़्यादा कोई इम्पैक्ट नहीं करेगा इसमें। अगर हम प्रमोटर का होल्डिंग देख लेते हैं, जो कि अभी प्रमोटर का होल्डिंग 69% का प्रमोटर के पास में होल्डिंग है, जो कि कांस्टेंट है 69%। तो इस हिसाब से लास्ट 12 क्वार्टर में वही 69% का होल्डिंग कांस्टेंट है। तो इस हिसाब से अगर हम देखते हैं अभी यहाँ पे 1.76% का मतलब एफआई के पास में होल्डिंग है, जो कि यहाँ पे 2018 में 7% का एफआई के पास में होल्डिंग था। यहाँ पे एफआई का होल्डिंग थोड़ा सा कम हो चुका है। तो अगर हम डीआई का होल्डिंग देखते हैं, ओनली 1.19% का डीआई के पास में होल्डिंग है, पब्लिक के पास में 28% का होल्डिंग है। तो इस स्टॉक में अगर हम देखते हैं यहाँ पे एक बेहतरीन रिटर्न दिया है। अगर 10 साल के हम रिटर्न एक बार चेक कर लेते हैं, इस स्टॉक में 65% का सीएजीआर रिटर्न दिया है। अगर इसका 5 साल का भी हम प्रॉफिट चेक कर लेते हैं, यहाँ पे 19% का सीएजीआर दिया है। एक साल में 66% का रिटर्न दिया है। फ्रेंड्स एक multibagger स्टॉक है। अगर आज का दिन का कारोबार स्टॉक में देखते हैं तो यहाँ पे आज के दिन में बहुत बड़ा सा यहाँ पे।
फल देखने को मिला है, जो कि 5.49 परसेंटेज का यहाँ पे गिरावट देखने को मिला है, जो कि 45 रुपीज़ का। तो अगर इसी हिसाब से अभी क्लोजिंग प्राइस यहाँ पे 780 है, तो यहाँ पे सॉरी यहाँ पे अपडेट नहीं हुआ, इस हिसाब से मैंने आपको बोला था यहाँ पे करंट मार्केट प्राइस 826 है, एक्चुअल करंट मार्केट प्राइस जो है 780 है। तो अगर हम आज का दिन का डिलीवरी अगर देख लेते हैं, यहाँ पे 52 परसेंटेज का डिलीवरी उठाया गया, जो कि क्वांटिटी ट्रेड हुआ है टू लाख फोर्टी नाइन थाउजेंड का क्वांटिटी ट्रेडेड हुआ है। इस हिसाब से अगर डिलीवरी हम देखते हैं one lakh twenty nine twenty nine thousand का क्वांटिटी यहाँ पे डिलीवरी उठाया गया है, जो कि फिफ्टी टू परसेंट निकल करके आता है। तो कंपनी ने एक बेहतरीन रिजल्ट पोस्ट किया है। तो इस हिसाब से अगर देखेंगे तो कंपनी के multibagger स्टॉक भी है, ठीक है ना। तो इस हिसाब से फ्रेंड्स अगर आपको यहाँ पे एनएसई से कैसे डाटा चेक करते हैं, तो उसके बाद में अगर आपको Screener में कैसे डाटा चेक करते हैं आपको पता नहीं है, फ्रेंड्स आप यहाँ पे सिंपली जाके देख सकते हैं, जो कि यहाँ पे प्लेलिस्ट के सेक्शन बनाया हुआ है, यहाँ पे फोल्डर है, तो ये फोल्डर में ज़रूर दोनों फोल्डर में विजिट कर लीजिए, आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा, ठीक है। नहीं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक भी दे दूंगा और यहाँ पे आई बटन पे भी दे देता हूँ, वहाँ से जाके आप जरूर चेकआउट कर सकते हैं। फ्रेंड्स अगर हम देखते हैं यहाँ पे ये स्टॉक का 100 डे का मूविंग एवरेज के पास में स्टॉक बिल्कुल यहाँ पे सपोर्ट तोड़ चुका है, ठीक है। अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे 100 डे का मूविंग एवरेज के पास में यहाँ पे एक बार सपोर्ट लेने के लिए आया था, उसके बाद में यहाँ से भी 100 डे का मूविंग एवरेज के नीचे बिल्कुल आ चुका है। तो इस हिसाब से काफ़ी सारे फ्रेंड्स के मन में सवाल रहेगा, तो 100 डे का मूविंग एवरेज को ब्रेक कर चुका है, मतलब स्टॉक बहुत नीचे आ सकता है। तो इस हिसाब से अगर हम देखेंगे 200 डे मूविंग एवरेज के पास में स्टॉक ने 200 डे मूविंग एवरेज के पास में यहाँ पे एक बार ब्रेक भी कर दिया था। तो स्टॉक एक इसी हिसाब से अगर हम देखेंगे स्टॉक का कुछ पैटर्न नज़र आ रहा है कि नहीं। अगर फ्रेंड्स किसी का होल्डिंग है इस स्टॉक में तो स्टॉक को इमीडिएटली सेल करने की कोई ज़रूरत नहीं है, स्टॉक का ट्रैक रिकॉर्ड कोई बुरा नहीं है। अगर हम देखते हैं वन वीक का एक चार्ट पैटर्न अगर इसमें देखते हैं, यहाँ पे देखिए जिन्होंने लॉन्ग टर्म में स्टॉक में इन्वेस्टमेंट किया है उनका वेल्थ तो अच्छा बना ही है, क्योंकि 2015 से जब चार्ट पैटर्न हम देखते हैं यहाँ पे 56 से लेके अभी का जो चार्ट पैटर्न है बहुत बेहतरीन चार्ट पैटर्न बना है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर आप कहीं पे अगर इस लेवल पे कहीं पे अगर एंट्री लिए हैं तो अगर अभी आप लॉस में हैं तो आप होल्ड कीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, स्टॉक कोई बुरा नहीं है, बढ़िया सा परफॉर्मेंस दे रहा है, रिजल्ट भी मस्त से दे रहा है, तो इस हिसाब से स्टॉक को आप होल्ड करके चलिए, ठीक है। अगर हम यहाँ पे देखते हैं तो यहाँ पे स्टॉक ने काफ़ी दिन से कंसोलिडेशन था, अगर देखेंगे ना यहाँ पे आप 2017 से लेके 2000 यहाँ पे 20 तक का कंसोलिडेशन था। जब तीन साल का कंसोलिडेशन के बाद में स्टॉक निकला है, ऐसा नहीं कि यहाँ तक ही जाके फिर उसके बाद में इसका ग्रोथ खत्म हो गया, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। स्टॉक का रिजल्ट भी बहुत बढ़िया सा आया है, तो आपको इस स्टॉक में बने रहना है, लॉस बुक नहीं करना है, क्योंकि यहाँ पे अगर काफ़ी दिन कंसोलिडेशन आपने यहाँ पे अपना टाइम दिया है कंसोलिडेशन में, स्टॉक जब भाग रहा है तो उस टाइम पे आपको लॉस बुक नहीं करना है या तो फिर सेल करके नहीं निकलना है, ठीक है। ऐसा छोटा मोटा स्टॉक में गिरावट आ सकता है, ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन अगर आपको swingtrade लेना है ये स्टॉक में, अगर आपको पोजीशन बना के swingtrade के लिए एंट्री लेना है, मैं आपको एक लेवल बताना चाहूँगा, उस लेवल का आप जरूर इंतजार कर सकते हैं। वो लेवल पर अगर स्टॉक आए तो उसी टाइम पे आप बिल्कुल लेके चल सकते हैं। अगर आपको लॉन्ग टर्म के लिए बाई करना है तो भी इसी लेवल पे आप बाई करके चल सकते हैं। फ्रेंड्स यहाँ पे एक सपोर्ट निकल करके आता है, देखिए यहाँ पे कितना बार, यहाँ पे कितना कैंडल बना है, एक दो तीन चार पाँच छः, यहाँ पे छः कैंडल बन चुका है। तो इस हिसाब से आपको ये प्राइस का बिल्कुल इंतजार करना है, जो कि 725 से लेके 730 का रेंज पे, 740 का रेंज पे अगर आपको नज़र आता है तो उस टाइम पे आपके लिए एक वैल्यू बाइंग हो सकता है। वो स्टॉक को इमीडिएटली आप बाई करके चलिए। अगर आपको ये स्टॉक में थोड़ा सा पोजीशन बनाना है तो आपको एक बढ़िया सा रिटर्न मिल सकता है। यहाँ तक अगर आप स्टॉक को होल्ड करके चलेंगे तो आपको फोर्टी परसेंटेज का रिटर्न भी मिल सकता है फ्रेंड्स, क्योंकि ये स्टॉक का हमने एक बार पहले भी रिकमेंड किया है। अगर आप देखेंगे तो हमारे चैनल पे आप जाके देख सकते हैं, यहाँ पे काफ़ी दिन पहले हमने एक स्टॉक का भी एक बार जिक्र किया था। अगर आपने देखिए, मैं आपको बताता हूँ कौन सा दिन मैं आपको बताया था ये स्टॉक के बारे में, क्योंकि मुझे याद है ये स्टॉक के बारे में हमने पहले एक बार जिक्र भी किया है, स्टॉक का एनालिसिस भी हम लोग किए हैं। यहाँ पे कैपलिन पॉइंट का मुझे तो याद है एक बार हमने एनालिसिस किया है कैपलिन पॉइंट के बारे में। तो यहाँ से आप अगर आएंगे ना तो यहाँ से आप बिल्कुल देख सकते हैं। तो इसके बारे में एक बार एनालिसिस किए थे, उसका टारगेट भी अचीव हो चुका था, ठीक है ना। तो उस हिसाब से उसका टारगेट भी अचीव हो चुका था। तो उसी हिसाब से हम जो अभी जो बता रहे हैं तो इस हिसाब से स्टॉक को आपको यहाँ पे ले लेना है। अभी इमीडिएटली आपको एंट्री करने की ज़रूरत नहीं है फ्रेंड्स। अगर आपको बाइंग करना है तो इस लेवल का ज़रूर इंतजार कीजिए। ऐसा हो सकता है अगर आपको लेवल ना मिले फिर भी आपको कोई रिग्रेट करने की ज़रूरत नहीं है। ऐसा एक ही स्टॉक नहीं है Stock Market में, बहुत सारा स्टॉक है जहाँ पे बहुत सारा अपॉर्चुनिटी बन रहा है, ठीक है। फोमो के चक्कर में आके यहाँ पे अगर आप एंट्री लेंगे तो फिर प्रॉब्लम हो सकता है। अगर आपका ये रेंज पे कहीं पे आप बाइंग करके बाइंग करके रखे हुए हैं तो आप लॉस बुक मत कीजिए, क्योंकि कंपनी कोई बुरा नहीं है, आपको लॉस बुक करने की ज़रूरत नहीं है। होल्ड करेंगे तो प्राइस मिल ही जाएगा, ठीक है। फिर भी आपको अगर फ्रेश बाइंग फ्रेश बाइंग करना है तो 725 से लेकर 735 तक आप बाई करके चलिए, आपको एक 39 परसेंटेज का गेन मिल सकता है, जो कि इसका टारगेट आपको सिक्स मंथ से लेके नाइन मंथ्स के अंदर मिल सकता है। कोई कोई प्रॉब्लम नहीं है, बढ़िया सा स्टॉक है, ठीक है। अगर हम देखते हैं इसका आर एस आई एक और एक बार देख लेते हैं तो आर एस आई थर्टी वन पे फ्रेंड्स आ चुका है, ठीक है। थर्टी वन पे आर एस आई आ चुका है, फिर भी आपको इंतजार करना है, ठीक है। अगर आपको इसमें बाय करके चलना है तो आपको जो रेंज बताया उसी रेंज पे आप बाय करके चलिए। लॉन्ग टर्म के लिए भी लेके चल सकते हैं इसको, एक swingtrade के लिए भी लेके चल सकते हैं। स्टॉक फंडामेंटली बहुत स्ट्रॉन्ग स्टॉक है। अगर आपको कैसे हम यहाँ पे मूविंग एवरेज कैसे सेट करना है अगर आपको फ्रेंड्स पता नहीं है तो आप बिल्कुल यहाँ से सीख सकते हैं। यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में इसका वीडियो लगा हुआ है, जो कि हम कैसे ट्रेडिंग व्यू में कैसे हम सीखते हैं, यहाँ पे मूविंग एवरेज कैसे सेट करते हैं, यहाँ पे वॉल्यूम कैसे देखते हैं, यहाँ पे आरएसआई कैसे देखते हैं। आप अगर वो वीडियो देखेंगे ना वहाँ से बिल्कुल आप सीख सकते हैं फ्रेंड्स, ठीक है।
अगर आपको पोजीशन बनाना है swingtrade के लिए पोजीशन बना के चल सकते हैं, अगर लॉन्ग टर्म के लिए लेना है तो भी लेके चल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आपका जो टारगेट प्राइस रहेगा तो वन डबल जीरो फाइव के पास में आपको प्रॉफिट बुकिंग कर लेना है फ्रेंड्स, ठीक है। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया फ्रेंड्स, वीडियो को जरूर लाइक कीजिए, फ्रेंड्स के साथ में शेयर कीजिए। अगर चैनल पे नया है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you very much friends for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।